Hello friends, welcome back to my kitchen. आज हम बनाएंगे Biryani और वो भी Pressure cooker में। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा Biryani बना है। ये बस दम Biryani के जैसा ही है, लेकिन ये One Pot Meal है। आपको इसको चिकन अलग बनाना, राइस अलग बनाना, वो सब कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने तेल ले लिया है और तेल में मैंने खड़े गरम मसाले डाल दिए हैं और तेज़पत्ता भी डाल दिया है और ये है javitri. फिर मैंने यहाँ पर Onion डालकर थोड़ी देर के लिए मैंने Onion को फ्राई किया है। हमें कलर चेंज नहीं करना है Onion का, बस थोड़ा देर दो मिनट के लिए हम इसे फ्राई करेंगे। फिर मैंने यहाँ पर डालने वाली हूँ गार्लिक जिंजर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है गार्लिक जिंजर, दो टेबलस्पून मैंने यूज़ किया है। तो उसके बाद हमें इसे और दो मिनट के लिए फ्राई करने के बाद में हमने यहाँ पर चिकन डाल दिया है। चिकन हमारा पहले से धोकर रखा हुआ था। उस चिकन को डालने के बाद में मैं अच्छे से पहले मिक्स कर दूँगी चिकन को Onion के साथ। उसके बाद मैं इसे थोड़ा सा नमक डालने के बाद में ढक कर रख दूँगी। तो नमक डाल, नमक हमें थोड़ा सा ही अभी डालना है क्योंकि हमें अभी और नमक डालना है। ये नमक काफ़ी नहीं है, बस ये मैंने चिकन के लिए थोड़ा सा डाला था। तो अब मैं इसे ढक कर थोड़ा देर के लिए पकाऊंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोल कर देखा तो थोड़ा सा पानी निकला हुआ है चिकन का। तो अब मैंने यहाँ पर मसाला डाल दिया है, जीरा धनिया पाउडर डाली हूँ और ब्लैक पेपर पाउडर, फिर मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाली हूँ, फिर मैंने कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर। तो बस इतना ही मसाला हमारा जाएगा, पाउडर मसाला में इतना ही जाएगा और इसी मसाले में हमारा अच्छा कलर आ जाएगा। जो हमने कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर और हल्दी लिया ना, उसी में बहुत अच्छा कलर आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर हरी मिर्च लिया है और हरा धनिया। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और आप हरा धनिया के साथ साथ आप पुदीना भी डाल सकते हैं। मेरा पास नहीं था इसलिए नहीं डाला। दही आपको बहुत ही थिक वाला दही लेना पड़ेगा। मेरा दही थोड़ा पतला हो गया क्योंकि मैंने इसको आइस जमने वाला जगह में रख दिया था गलती से और ये आइस पूरा जम गया था इसका। फिर जब इसको बाहर निकल के रखा तो पतला हो गया। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया था Biryani पाउडर, Biryani मसाला। उसके बाद मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया। पानी मैंने चावल के हिसाब से, चावल मेरा पाँच कप था, नौ कप मैंने पानी डाला है और मैंने नमक डाल दिया। तो ये मेरा नॉर्मल चावल है जो मैं रेगुलर घर पे बनाती हूँ वही है, कोई स्पेशल चावल नहीं है ये। अगर आप Biryani का चावल जैसे कि आप ले रहे हैं बासमती राइस, तो आपको पानी बहुत कम डालना है, नहीं तो वो राइस को खिला खिला नहीं होने देगा। तो यहाँ पर मैंने ढक्कन लगाकर दो सीटी आने तक पकाया। दो सीटी के बाद में आप देख सकते हैं हमारा चावल अभी पूरा प्लेन दिख रहा है, लेकिन ये पूरा नीचे इसका मसाला है। तो हमें अच्छे से पहले मिक्स करना है ताकि पूरा राइस हमारा जो है कलरफुल हो जाए। तो आप देख सकते हैं मिक्स करने के बाद में ये काफ़ी अच्छा कलर आ गया है इसका। अब मैं यहाँ पर घी डाल रही हूँ, तीन, तीन टेबलस्पून मैंने डाला है। आप चाहे तो और भी घी डाल सकते हैं। घी डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करके आप इसे दो मिनट के लिए ढक कर रख दीजिए। मैं अभी इमीडिएट सर्व कर रही हूँ क्योंकि लंच टाइम हो गया है और सब लोग वेट कर रहे थे तो मैंने सोचा कि मुझे सर्व कर देना चाहिए, तो मैंने कर दिया है। मैंने ढक कर नहीं रखा। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप ढक कर रखिए। तो आप देख सकते हैं हमारा Biryani कितना अच्छा खिला खिला बना है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है कलर भी। फिर मैंने यहाँ पर दही के साथ सर्व किया है। आप रायता या कोई और करी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप भी एक बार इस तरह से बनाकर खाइए, बस कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है आपको, बहुत ईजी है one pot meal. Thank you so much for watching my video. Bye, take care.